तो क्या हाल चाल भाई लोग, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल play store के बारे में। मैं आपको बताने वाला हूं कि आपने गूगल play store में अपने डिलीटेड अकाउंट, रिमूव्ड अकाउंट को वापस कैसे ला सकते हो। अब मान लीजिए आपने कोई कारण से अपने गूगल play store से कोई एक अकाउंट डिलीट कर दिया होगा और इन फ्यूचर अगर आप उसको फिर से वापस लाना चाहते हो अपने गूगल play store में, तो आप कैसे ला सकते हो, आज की इस वीडियो से आप जो है सीख जाओगे दोस्तों। क्योंकि दोस्तों कभी कभी काफी लोग जो है अपना अकाउंट डिलीट कर देते हैं किसी कारण से और फिर से ऐड करना चाहते हैं, बट वो ऐड करना नहीं जानते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास काफी कमेंट्स आ रहे हैं कि मैंने अपना अकाउंट रिमूव कर दिया, उसको मैं फिर से ऐड करना चाहता हूं, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है गूगल play store से रिमूव्ड अकाउंट को फिर से वापस लाने का प्रोसेस बताने वाला हूं। क्योंकि गाइस मैंने भी अपने गूगल play store से अपना एक अकाउंट रिमूव कर दिया था, क्योंकि मुझे free fire payment method email ID change करनी थी, जिसके कारण मुझे अपने गूगल play store से एक अकाउंट रिमूव करना पड़ गया था। और अब मैं उसको वापस लाना चाहता हूं अपने गूगल play store में, तो मैं कैसे ला सकता हूं आज के इस वीडियो में आपको लाइव जो है लाके दिखाऊंगा। तो लाने के लिए आप अपने गूगल play store को कर लेना open. Google play store open होने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, पहले मेरे गूगल play store में मेरा ये वाला अकाउंट ओपन था, जिसको मैंने डिलीट कर दिया था अपने free fire payment method email ID को चेंज करने के लिए। और अब मैं आपको फिर से इसको वापस लाके दिखाता हूं अपने गूगल play store में। तो अगर आप भी अपना रिमूव्ड अकाउंट वापस लाना चाहते हो अपने गूगल play store में, तो इसके लिए आपको सबसे ऊपर राइट साइड में एक लोगो मिल जाएगा, लोगो पे आप क्लिक कर देना। लोगो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज योर गूगल अकाउंट का, इस पे आप क्लिक कर देना। इस पे आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे एक एरो मिल जाएगी, एरो पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड अनदर अकाउंट का, इस पे आप क्लिक कर देना। गाइस, उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ईमेल का, यहाँ पे आप अपने उस वाले अकाउंट का ईमेल आईडी डाल देना जिस अकाउंट को आप अपने गूगल play store में वापस लाना चाहते हो। तो मैं अपने उस वाले ईमेल आईडी को यहाँ पे डाल देता हूँ दोस्तों। ईमेल आईडी डालने के बाद आप नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। पे आप जैसे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एंटर योर पासवर्ड का, यहाँ पे अपने उस वाले अकाउंट का ईमेल आईडी का पासवर्ड डाल देना जो भी आप फिर से वापस लाना चाहते हो। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूं दोस्तों। एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना होगा अपनी आईडी को वापस लाने के लिए। उसके बाद आपके गूगल play store में आपका पहले वाला जो अकाउंट आपने डिलीट कर दिया था वो फिर से वापस आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हो, मेरा पहले वाला गूगल play store में जो अकाउंट था वो फिर से अब वापस आ चुका है जो मैंने डिलीट कर दिया था, जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हो। तो ऐसे करके आप बहुत ही आसानी से अपने गूगल play store में अपने रिमूव्ड अकाउंट को वापस ला सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए प्लीज सर वीडियो को लाइक करना, ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस जो है देता रहता हूं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you.